नमस्ते दोस्तों, मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए Tomato soup की रेसिपी लेके आई हूँ। घर पे एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल क्रीमी और गाढ़ा गाढ़ा सूप हम कैसे बनाएं, बनाना बहुत ही आसान है, उसी की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने छः से सात टमाटर लिए हैं। अब ये जो टमाटर हैं बिल्कुल लाल टमाटर हैं, यानी हमें यहाँ पर बिल्कुल पके हुए टमाटर को यूज़ करना है। और साथ ही इस बात का भी ध्यान रखना है कि टमाटर बिल्कुल टाइट लेना है, क्योंकि जो टाइट टमाटर होते हैं उसमें इसका पल्प बहुत ज़्यादा होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इन्हें रफली चॉप कर लिया है। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने पैन रखा है, इसके अंदर एक चम्मच मैंने बटर डाला है। बटर जैसे ही मेल्ट होता है आधी चम्मच हम जीरा डालेंगे। तो बटर को आप बहुत अधिक मेल्ट नहीं करें, नहीं तो वो जलने लगेगा और सूप का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और अब मैं डाल देती हूँ यहाँ पर छः से सात कलियाँ लहसुन की, और एक मैंने तेज़पत्ता लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। और अब मैं यहाँ पर एक प्याज डाल रही हूँ। तो वैसे तो ऑप्शनल है, अगर आप यहाँ पर लहसुन और प्याज डालना चाहें तो ही डालें, लेकिन लहसुन प्याज डालने से इसका टेस्ट तो अच्छा आता ही है, साथ में साथ ही जो लहसुन होती है शरीर को गर्माहट भी देती है। तो इसीलिए आप अगर हो सके तो लहसुन और प्याज ज़रूर से ऐड कीजिए। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सभी चीज़ें थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है, यानी थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब इस समय हम यहाँ पर ऐड करेंगे ये टमाटर। टमाटर डाल के मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच नमक। नमक डाल के हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर ली है। और अब हम यहाँ पर टमाटर को अच्छे से पकाएंगे। तो इसे पकने के लिए मैं यहाँ पर पानी का यूज़ करूँगी। तो मैं अभी यहाँ पर आधा कप पानी डाल रही हूँ और पानी डाल के हम इसे अच्छे से कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से पकने देते हैं। तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर जो है अच्छे से सॉफ्ट से नहीं हो जाते। तो टमाटर बहुत जल्दी से पक जाते हैं, कुछ ही देर में आप देखेंगे टमाटर बिल्कुल यहाँ पर सॉफ्ट हो चुके हैं। इसी इसी तरह से हमें यहाँ पर टमाटर पकाना है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसका जो तेज पत्ता है इसे निकाल लेते हैं, क्योंकि इसका जो फ्लेवर है टमाटर में अच्छी तरह से आ चुका है। और अब इन सभी चीज़ों को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हम इसे पीसेंगे। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि आप इसे पूरी तरह से ठंडा कर लीजिए। अगर आप इसे गरम-गरम में ही मिक्सी जार में डाल देंगे तो हो सकता है जार का ढक्कन उड़ सकता है और आपका किचन ख़राब हो सकता है। तो देखिए मैंने इसे जार में डाल दिया है और इसे बिल्कुल महीन सा पीस लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनाया है मैंने इसका। तो अभी मैं इसे साइड में रख देती हूँ। अब मैंने एक बाउल लिया है, इसके अंदर हम डाल देते हैं एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसी के साथ मैं यहाँ पर डालूंगी दो चम्मच करीब पानी। और पानी डाल के इन सभी चीज़ों को, सॉरी फ्रेंड्स, इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर की जगह अरारोट पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं।
अब गैस पे मैंने पैन रखा है और पैन के अंदर, पैन के ऊपर मैंने ये छन्नी रखी है और अब हम ये सारा टमाटर का पेस्ट इसमें डाल देते हैं और इसे एक बार अच्छे से छान लेंगे। तो छानने से ये होगा कि इसके अंदर अगर कुछ बीज होंगे या टमाटर की जो स्किन होगी वो छन्नी के ऊपर ही रह जाएगी। तो ये देखिए सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर अच्छे से छान ली हैं। और अब हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे क्योंकि इस समय काफ़ी गाढ़ा है तो मैं यहाँ पर एक कप पानी डाल रही हूँ। जो जार था उसी में मैंने पानी डाल के इसमें ऐड कर दिया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा बॉईल आने देते हैं। अभी आपको थोड़ा सा पतला लग रहा है लेकिन ये थोड़ा सा बॉईल भी होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें एक बॉईल आ चुका है। बहुत ही अच्छा सा कलर है इसका ये। तो अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच नमक। एक चम्मच मैंने पहले डाला था और एक चम्मच मैं अब डाल रही हूँ। और एक चम्मच मैं यहाँ पर चीनी डाल रही हूँ। हल्की सी मिठास रहेगी चीनी से इसमें। और आधी चम्मच हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पर गरम मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हमने जो कॉर्नफ्लावर का घोल बना रखा था वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो चला लेते हैं इस, इसे अच्छे से। तो जैसे ही आप इसमें कॉर्नफ्लावर डालें इसे लगातार चलाएं, नहीं तो इसमें लम्स बनना शुरू हो जाएंगे। और अब हम इसे फिर से एक बॉईल ले लेते हैं क्योंकि हमने टमाटर का सूप को तो पहले ही पका लिया था। तो आप देख सकते हैं एक बॉईल इसमें फिर से आ चुका है और ये सूप बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है और साथ ही इसका कलर भी बहुत ही अच्छा है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेते हैं और इसे सर्व करेंगे। तो आप चाहें तो इसके ऊपर ऊपर से क्रीम डाल सकते हैं या फिर थोड़ी सी धनिया पत्ती इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो अगर आज की रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर से Subscribe कीजिए।